Hello everyone, आज मैं review दूँँगी UPSC CSA Plans 28 Years Previous Air Question Booklet by Murnal Sir ताकि आपको help ओ Previous Air Question की booklet खरीने में So, पहला point है कि यह topic wise arrange किया हुआ है और GS paper भी है और CCR भी है from 1995 to 2022 और इसमें strategy भी है, resources की list भी है और GS paper जो वाने पूरा का-पूरा solved हो रखा है और aptitude paper भी है और जो mains की question के लिए उन्होंने QR code provide कर रखा है So, जैसे कि आप देख सकते हैं content में पहले तो यह strategy and book list हैं ताकि आप idea ले सकते हैं कि कैसे strategy अपनी बनानी है अपने strength and weaknesses के according आपको बनानी है अपनी strategy तो आप इससे idea ले सकते हैं Next is history, geography, policy and governance, economic and social development So, ऐसे ही सारी soft topics General knowledge, current affairs और इसमें mental ability and management ability Next है यह जो QR code वाला part So, इसमें भी C, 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 C में भी सारी के सारी subtopics हैं तो आप इससे अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं पहले इसमें जो question है 1995 से लेकर दीरे-दीरे 1996 से आई लेकर पूरे के पूरा 2022 तक क्वेस्चिन है अच्छे से arrange किया हुआ है और जो answer से उसमें answer के साथ hints and explanation दोनों दे रखे तो आपको बहुत ही easy होगा to study and next है कि इसमें पूरे के पूरे 28 years के question है तो जब हम 10 years के करते हैं तो वह बहुत इच्छा रहता है लेकिन अगर आप 28 years के करते हैं तो that will enhance your capability more and more next है कि इसमें topic wise दे रखे हैं जैसे कि हमने आपको पहले ही दिखा चुकी हो and otherwise अच्छे से arrange किया हुआ है it will help you more इसके साथ साथ जो website में upload किये गए है जो question है उसके answers भी है तो आप उसको भी देख लें ये book हो चाहे जो भी book हो अब जब भी पढ़ते हैं तो website के uploaded answer भी आप देख लें ताकि आपको clarity हो जाए कि हाँ यही सही है